नमस्कार, Astro Sobhagya चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपको ज्योतिष संबंधी जानकारी लगातार दे रहा हूं। जन्मपत्री में चंद्रमा मन, भाग्य, स्वास्थ्य व सुख का कारक ग्रह माना जाता है। यदि चंद्रमा बलवान हो तो यह सब बड़ी आसानी से प्राप्त हो जाते हैं, परंतु यदि चंद्रमा कमजोर हो तो व्यक्ति को अधिकांश जीवन इनकी प्रतीक्षा करनी पड़ती है। यदि चंद्रमा पक्ष बल या दिग्बल आदि से हीन हो या इसके दोनों ओर राहु व सूर्य केतु को छोड़कर कोई अन्य ग्रह स्थित न हो तो चंद्रमा को कमजोर माना जाता है। सूर्य के नजदीक होने पर चंद्रमा पक्ष बल में कमजोर होता है और जन्मपत्री के दसवें भाव में होने से चंद्रमा को दिग्बल नहीं मिलता। चंद्रमा से दूसरे भाव में ग्रह होने से सुनफा योग, बारहवें भाव में ग्रह होने से अनफा योग तथा दोनों ओर ग्रह होने से दुरुधरा योग बनता है। ये योग चंद्रमा के बल में वृद्धि करते हैं, परंतु यदि चंद्रमा के दोनों ओर एक भी ग्रह न हो तो kemdrum yog बनता है, जो बहुत ही अशुभ फलदायक माना जाता है। यदि आपको जीवन में आगे बढ़ना है, प्रगति करनी है, तो चंद्रमा को बलवान बनाना ही होगा। चंद्रमा मन व भाग्य का कारक है। चंद्रमा कमजोर होने से मानसिक अशांति, अस्थिरता, अकेलापन व निराशा होती है। स्वास्थ्य कमजोर होता है, भाग्य निर्बल होता है। लगातार मेहनत करते रहने से भी कुछ हासिल नहीं हो पाता। ऐसा व्यक्ति अपनी जिम्मेदारी पर कोई काम नहीं करना चाहता, पारिवारिक जिम्मेदारियों का भी निर्वाह नहीं करना चाहता। जीवन में निराशा व उदासीनता उसे अधिक मिलती है। ज्योतिष के अधिकांश ग्रंथों में इस योग को दरिद्रता देने वाला योग माना गया है। यदि जन्मपत्री में यह योग बन रहा है तो अन्य लाभदायक योगों के फल भी कम हो जाते हैं। इसलिए आवश्यक है कि यदि जन्मपत्री में यह योग बन रहा है तो इससे उत्पन्न होने वाले कष्टों को दूर करने के लिए आवश्यक उपाय कर लिए जाएं। उपाय केवल इतना ही करना है कि चंद्रमा को बलवान बनाना है, जिससे आपके भाग्य में वृद्धि हो, आपका मानसिक व शारीरिक स्वास्थ्य ठीक रहे, आपकी आर्थिक समृद्धि निरंतर बढ़ती रहे, आपको मान प्रतिष्ठा मिले और शत्रु व विरोधी आपसे दूर रहें।
इसके लिए एक ही उपाय है, kemdrum yog शांति लाकेट धारण करना। इस लाकेट को बनाने का तरीका यह है कि केमद्रुम शांति लाकेट लें, इसमें नीचे की ओर मध्य में चंद्रमा का रत्न मोती लगाएं, इसको बल देने के लिए एक और पन्ना या इसका उपरत्न लगाएं और दूसरी ओर पुखराज या इसका उपरत्न लगाएं। आवश्यकता के अनुसार अन्य रत्नों का प्रयोग भी किया जा सकता है। इस प्रकार बीच में मोती रहेगा तथा दोनों ओर से दो रत्नों का प्रभाव मोती के बल में निरंतर वृद्धि करता रहेगा। इससे आपको kemdrum yog से मिलने वाला दुष्प्रभाव समाप्त होता रहेगा और आप जीवन के सभी क्षेत्रों में आगे रहते हुए लगातार प्रगति कर सकेंगे। अगर आपकी जन्मपत्री में यह दुर्योग है तो इसे सबसे अधिक अशुभ फलदायक मानकर सबसे पहले इसी का उपाय करें। अगर आपको kemdrum yog शांति लाकेट बनाने में कठिनाई हो रही है तो आप मेरे कार्यालय में संपर्क करें। आपकी जन्मपत्री का विश्लेषण करके हम ये देखेंगे कि क्या आपकी जन्मपत्री में कोई ऐसा अन्य दुर्योग भी है जिसका उपाय इसी के साथ किया जा सकता है। कष्टों को दूर करने और निरंतर सुख सौभाग्य में वृद्धि करने के लिए अन्य यंत्रों का भी प्रयोग इसमें किया जा सकता है। उदाहरण के लिए तंत्र बाधा व निराशा दूर करने के लिए प्रत्यंगिरा यंत्र, आकर्षण में वृद्धि करके पारिवारिक जीवन में शांति तथा व्यवसाय में वृद्धि करने के लिए नरभैरवी यंत्र, स्वास्थ्य को ठीक रखने के लिए शनि विषयोग निवारण केमद्रुम यंत्र, चौमुखी विकास के लिए विषा यंत्र व त्रिकोण विषा यंत्र तथा शत्रु बाधा निवारण यंत्र आदि का प्रयोग करते हुए भी kemdrum yog शांति लाकेट का निर्माण किया जा सकता है। यदि आपको किसी और जानकारी की आवश्यकता है या आपको इसकी कीमत आदि के बारे में जानकारी चाहिए तो हमारे कार्यालय में संपर्क करके सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।